नमस्कार, जय हिंद। मेरा नाम है krisnendu sen और ये वीडियो मेनली उन लोगों के लिए है, उन कैंडिडेट्स के लिए है जिनका अभी एयरफोर्स में फ़ेज़ टू बाकी है और फ़ेज़ टू के तुरंत तीन से पाँच दिन बाद अगर आपका फ़ेज़ टू क्लियर हो जाता है, ठीक है, और उसके ही जस्ट पाँच से छः दिन के अंदर आपका जो मेडिकल है वो आपकी होगी, ठीक है। आप जिस दिन फ़ेज़ टू क्लियर करेंगे उसी दिन आपको एग्जिट के टाइम पे, यानी एग्जिट से पहले आपको आपका जो कंसर्न मेडिकल सेंटर है वो आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। तो इस वीडियो में मैं मेनली फ़ेज़ टू के बारे में बात करूंगा। मैं ऑलरेडी काफ़ी सारे वीडियो में फ़ेज़ टू रिलेटेड बहुत से बात कर चुका हूं, आप जाके मेरे चैनल पे देख सकते हैं। मैं अगर खुद के बारे में बोलूँ तो आ, मेरा air force zero one oblique twenty twenty three जो एग्ज़ाम है वो क्लियर हुआ था, फ़ेज़ टू भी क्लियर हुआ था। और हाँ, फ़ेज़ टू के जो क्लियर हुआ था ना उस टाइम एस आर टी भी था, वो अब नहीं है। और फ़ेज़ टू जो मेरा क्लियर हुआ था वो बिना कोचिंग हुआ था, ठीक है। इसलिए अगर और मैं कुछ भी तैयार नहीं किया था, मेरा जाना भी ठीक तय नहीं था कि मैं जाऊं कि ना जाऊं, वो वो हो गया कि दोस्तों ने सब ये बोले जाओ तो चल गए थे, ठीक है। इसलिए ज़्यादा पैनिक नहीं होना है कि मैं बोल पाऊँगा वहाँ पर कि नहीं, मैं कैसा परफॉर्म करूँगा। अपने आप पे भरोसा रखना है तो ज़रूर होगा, ठीक है। तो लेट्स स्टार्ट. सबसे पहले आपको जो एयरफोर्स का जो फ़ेज़ टू के एडमिट कार्ड है वो, आधार कार्ड, ये सब आपको एंट्री के टाइम में देखा जाता है। फिर लाइन वन बनाना पड़ता है, वो वहाँ जाके आपको पता चल जाएगा, ठीक है। मैं जो मेन चीज़ है उसके बारे में बताऊंगा, ये डॉक्यूमेंटेशन है क्या है, ये ऑलरेडी आपका जो फ़ेज़ टू के एडमिट कार्ड है उसमें लिखा रहता ही है, ठीक है। हाँ, ज़रूर एक बात मैं बता दूँ कि आपका अगर एडुकेशनल सर्टिफिकेट्स के अलावा भी अगर कोई सर्टिफिकेट रहे, जैसे एनसी सर्टिफिकेट या फिर कंप्यूटर में आप कुछ कोर्स किए हैं उसका सर्टिफिकेट, या फिर और भी कुछ अगर किए हैं तो उनका भी सर्टिफिकेट अगर आपके पास कुछ भी हो तो वो ज़रूर आप लेके जाए, ठीक है। वहाँ पर लगता है पीओ के टाइम पर पी I Q यानी पर्सनल इन्फॉर्मेशन क्वेश्चन जो है वो आपको वहाँ पर भरना पड़ता है। तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपका जो है वो होगा फिजिकल। फिजिकल में क्या होगा, आपको वहाँ पर लेके जाया जाता है बस में, ठीक है। मेरे टाइम में लंबा पिच मिला था, सीधा पिच, पिच रोड था, ऐसा नहीं कि गोल राउंड मारना था या फिर मिट्टी का था, एकदम पिच रोड था, एकदम सीधा जाना था, ठीक है। काफ़ी लोग कमेंट करते हैं कि भाई पिच कैसा था, पिच रास्ता में दौड़ा था या फिर मिट्टी में गोल दौड़ा था सीधा, तो भाई सीधा दौड़ा था, मेरा आसाम में था, इलेवन एस सी गुवाहाटी में, ठीक है। तो सबसे पहले वहाँ पर आपका ग्रुप बनता है, मेरा सेकंड ग्रुप में था जिसमें छियानवे बिरानवे ऐसा कुछ था, ठीक है। तो वहाँ पर सबसे पहले रनिंग हुआ। रनिंग होने के बाद रनिंग आपको 1600 मीटर कंप्लीट करना पड़ता है सात मिनट के अंदर, ठीक है। 1600 मिनट, 1600 मीटर कंप्लीट करना पड़ता है सात मिनट के अंदर, ठीक है। रनिंग जैसे ही आपका कंप्लीट हो जाएगा, रनिंग को कंप्लीट करने के बाद आपका पुशअप्स, स्क्वाट्स और स्क्वाट्स, सॉरी पुशअप्स, स्क्वाट्स और जो सिटअप्स है ये आपका होगा। दस पुशअप्स मारना है, दस सिटअप्स मारना है और बीस स्क्वाट्स मारना है, तरीके से, कायदे से मारना है, ऐसा नहीं कि जैसे तैसे आप मार देंगे, ठीक है। वो वहाँ पर होल्ड भी कराते हैं, पुशअप में भी होल्ड कराएंगे, ठीक है। सिटअप में भी आपका पैर उठना नहीं चाहिए, सीधा करके होना चाहिए। और जो स्क्वाट्स है उसमें भी आपको कायदे से मारना पड़ेगा, साथ में होल्ड कराएंगे जो बीस मारना है। आप में अगर ऐसा भी हो जाए कि कमजोरी के कारण या फिर बिना प्रैक्टिस के कारण अगर आपका कुछ भी एक भी गलती हो गया ना फिजिकल, फिजिकल में कहीं भी, चाहे पुशअप मारने में हो या फिर, तो आपको वहाँ से रिजेक्ट कर देंगे, ठीक है।
रनिंग में तो उतना लड़का, मेरे टाइम में अगर बात करूँ तो रनिंग में उतना लड़का रिजेक्ट नहीं हुआ था, बट पुशअप में हुआ था। पुशअप में इस समय पाँच छः जन हो गया था। सबसे ज़्यादा अगर बात करूँ उस टाइम में तो एसआरटी में हुआ था, जो अभी है नहीं। एसआरटी का मतलब होता है सिचुएशन रिएक्शन टेस्ट। काफ़ी ऐसे लड़के हैं जो इस बार फर्स्ट अटैम्प्ट दिए हैं और उनका क्लियर हो गया है, या फिर ऐसे भी है जो अगले बार दिए थे बट क्लियर नहीं हुआ था, इस बार हो गया है। तो उनके लिए बता दूं, पैनिक नहीं करना है, अपना प्रैक्टिस करते जाए, आराम से हो जाएगा। बस एक चीज़ जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है वो है खुद पे भरोसा, ठीक है। खुद पे अगर विश्वास ना रहे आपका तो आप में, आप जिस चीज़ में माहिर है ना उसमें भी आपको दिक्कत होगा, ठीक है। इसलिए खुद पे भरोसा रखें कि हाँ मैं कर सकूँगा, ठीक है। तो फिजिकल हो जाने के बाद जिनका जिनका कंप्लीट हो जाएगा वो आते हैं फिर से सेंटर, उनका जितने भी एजुकेशनल ओरिजिनल सर्टिफिकेट्स वो वहाँ पर जमा ले लेते हैं, ठीक है, जमा ले लेते हैं। जेरोक्स कॉपी आपके पास रहता है, बाकी ओरिजिनल जो है वो जमा ले लेते हैं, ठीक है। इसके बाद आपको एक बड़ा सा हॉल में लिया जा, जाता है, लगभग पाँच से छः तरह का अलग अलग फॉर्म दस मिनट बाद बाद आधा घंटा बाद बाद वहाँ पर आता है, जो आपको फिलअप करना पड़ता है और काफ़ी बारीकी से फिलअप कीजिएगा। ऐसा ना करें कि हड़बड़ा के आप कुछ गलती कर दिए, ठीक है। आप अपना नाम, पापा का नाम, ईमेल आईडी, हर कुछ बारीकी से करिएगा, ऐसा ना हो कि कहीं भी कुछ भी गलती हो जाए। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा कि किस किस में कैसे लिखे, यानी कैपिटल लेटर में लिखे या फिर नॉर्मल हैंडराइटिंग में लिखे, रेगुलर हैंडराइटिंग में, तो आप पूछ सकते हैं, वो काफ़ी कोऑपरेट करते हैं। ऐसा नहीं कि आपको वो डांट देंगे, ठीक है, ऐसा नहीं है। आप अगर कायदे से रहेंगे और ठीक ठाक से पूछेंगे, पूछने का तरीका भी होता है ना, पूछने का तरीका भी होता है। अगर ठीक ठाक पूछेंगे कायदे से तो कोई वहाँ पर जितने भी थे ना एयरफोर्स में मेरे टाइम में बताऊँ तो हर कोई हेल्प करता है, ठीक है। तो मेरे टाइम में तो एसआरटी हुआ था इसलिए काफ़ी लेट हो गया था, लेकिन अब एसआरटी है नहीं तो उतना लेट होगा नहीं, क्योंकि हम लोग सुबह साढ़े चार पाँच बजे रिपोर्टिंग किए थे और रात को साढ़े दस ग्यारह बजे निकले थे, लेकिन अभी जल्दी हो जाता है ये। तो सबसे पहला जो चीज़ है वो आपका अब होगा gd। gd में आपको एक ग्रुप में बनाया जाता है जो जिसमें 15 अराउंड या फिर 18 या फिर 20 का आपको एक ग्रुप बनता है। उस ग्रुप को एक सेमी सर्कल में बैठाया जाता है, हर तरह का ग्रुप बनेगा। तो जैसे कि मैं बता रहा था कि वहाँ पर आप जितने भी लड़का रहेंगे आपको ग्रुप बनाया जाता है। नॉर्मली पंद्रह का ग्रुप होता है, तो पंद्रह सोलह सत्रह पंद्रह अठारह बीस ऐसा कुछ हो सकता है। मेरे टाइम में सत्रह जन था, ठीक है, क्योंकि लास्ट हम लोग ग्रुप थे तो वहाँ पर सत्रह बचा था, अब दो को तो अलग नहीं करवाएगा, तो खुद में ज्वाइन कर दिया था तो सत्रह जन था। नॉर्मली फिफ्टीन का ग्रुप होता है, पंद्रह से बीस आप मान के चलिए। सेमी सर्कल में बैठा जाता है, दो से तीन कमांडिंग ऑफिसर रहते हैं वहाँ पर, आपको एक पिच बोर्ड मिलेगा, दो पेज मिलेगा ब्लैंक ए फोर साइज का, एक पेन मिलेगा, ठीक है। सबसे पहले वहाँ पर जो कमांडिंग ऑफिसर रहते हैं वो आपको उस टॉपिक का एक जो टॉपिक मिलता है gd में ग्रुप डिस्कशन में, उस टॉपिक का नाम बोलेगा कि ये टॉपिक है, ठीक है। उस टॉपिक का नाम बोलने के बाद जो स्पीच रहेगा उसके वो काफ़ी अच्छे तरीके से नरेट करेगा, एकदम धीरे धीरे नरेट करेगा, लेकिन हाँ एक ही बार करेगा, ऐसा नहीं कि वो दो बार कर देगा, इसलिए बारीकी से वो सुनना है। So be a good listener, ठीक है। तो वो नरेट करेगा काफ़ी अच्छे से, आपको वो आराम से सुनना है। कुछ अगर इंपॉर्टेंट पॉइंट रहे तो आप एक ए फोर पेज में लिख सकते हैं, जैसे कुछ अगर वो डेटा का मेंशन किया जो आपको लग रहा है कि आपको याद नहीं रहेगा तो लिख लीजिए फट करके। कुछ साल बोले, कुछ भी इन्फॉर्मेशन दे जो आपको लग रहा है कि उस टाइम में आप भूल सकते हो और इंपॉर्टेंट है तो वहाँ पर आप लिख लीजिएगा, ठीक है।
क्योंकि दो पेज मिलता है, एक रफ के लिए मिलता है और एक राइटिंग के लिए मिलता है, क्योंकि वहाँ पर लिखना भी है और बोलना भी है, नरेशन भी इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो आप लिख लेंगे, उसके बाद सबको 10 मिनट अराउंड समय मिलता है उस टॉपिक के बारे में लिखना, आपको काफ़ी बढ़िया से लिखना है, ठीक है। तो काफ़ी बढ़िया से लिखने के बाद वो जमा लेते हैं, फिर उसको चेक किया जाता है कि आप कैसा लिख रहे हैं, मैंने कैसा लिखे हैं, आप खुद से भी कुछ इन्फॉर्मेशन दिए या नहीं, आपका जो लिखने का जो तरीका है वो ठीक है कि नहीं, आप सही से व्यक्त कर पा रहे कि नहीं कि आप बोलना क्या चाह रहे हैं। ऐसा ना हो कि हेडिंग आपको कुछ और है, लिख दें कुछ और, ठीक है। एकदम प्रॉपर मिलना चाहिए कि हाँ यही टॉपिक था और आप वही लिखे, आप अलग लिखिए, लेकिन ऐसा मत कीजिए कि आप उसका मीनिंग ही बदल दिए हैं, ठीक है। तो ये लिखना होने के बाद अब सबको एक मिनट का वक्त मिलता है जिसमें खुद का इंट्रोडक्शन देना पड़ता है और उस टॉपिक के बारे में भी बोलना पड़ता है इन इंग्लिश, ठीक है। आप अपना बारे में बोलिएगा और उस टॉपिक के बारे में भी एक मिनट के अंदर बोलना पड़ता है। हो गया वन बाय वन, ये नरेशन का टाइम है। अब इसके बाद जीडी शुरू होता है। पहला 2 से 3 मिनट तो ठीक ठाक रहता है, क्योंकि अधिकतर लड़का लो कॉन्फिडेंस में रहता है, बोल ही नहीं पाता कि सर मैं बोलूँगा। जो कॉन्फिडेंस रहता है वो 2-3 जन बोलता है, लेकिन अब बोलना पड़ेगा, प्रेशर खुद प्रेशर क्रिएट होता है कि सब बोल रहे हैं मैं नहीं बोलूँगा तो आउट हो जाऊँगा, तब फिश मार्केट बन जाता है, हर कोई बोलने लग जाता है, ठीक है। तो वहाँ से आपको बचना है, डिबेट नहीं करना है किसी को, अपना पॉइंट क्लियर बोलने से ही हो जाएगा। और एक बात, मैं अपने ग्रुप का अगर उदाहरण दूँ तो काफ़ी लड़के ऐसे थे जो इंग्लिश में बोल ही नहीं पा रहे थे, तो एट लास्ट मोमेंट में सबको बोला कि ठीक है अगर आप इंग्लिश में कंफर्टेबल नहीं है तो then you must carry on in English, माने हिंदी। तो हिंदी में भी बोलने को मौका मिला था, बट मेरे टाइम पे मिला था उस सेंटर में, मैं हर सेंटर का नहीं पता, बट मेरे टाइम पे तो मिला था कि अगर जिसको हिंदी में इंग्लिश में बोलने में दिक्कत हो रहा है वो हिंदी में बोलिए। तो काफ़ी लड़का हिंदी में बोला था और मेरे ग्रुप से कोई भी आउट नहीं हुआ था, क्योंकि आप कम बोलिए लेकिन हाँ मीनिंगफुल बोलिए, ऐसा नहीं कि पूछ कुछ और रहा है, टॉपिक कुछ और है, आप बोल कुछ और रहे हैं, ठीक है। तो मीनिंगफुल बोलना है, क्लियर बोलना है वहाँ पर, और बैठने का तरीका भी सही से होना चाहिए। मैं जीडी में डूज एंड डोंट्स जो है वो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, फिर से बनाऊँगा। तो यही नॉर्मली होता है। फिर लास्ट में आपका रिपोर्ट आता है कि हाँ ये ये कैंडिडेट्स चेस्ट नंबर मिलता है, ये ये कैंडिडेट्स क्वालिफाई किया है या मेडिकल के लिए जाएगा, और ये ये कैंडिडेट्स नहीं हुआ है तो उसको आप वहीं से बाय कर देते हैं, ठीक है। तो इसलिए मैं फिर से कह रहा हूँ, किसी को अगर इंग्लिश बोलने में दिक्कत होता है आप थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लीजिए, बट उतना डर, डरना नहीं है वहाँ पर, आप हिंदी में भी कैरी ऑन कर सकते हैं बस। बट इस भरोसे ना जाइए कि आप हिंदी में बोलेंगे। सो अपना घर में जो है वो प्रैक्टिस कीजिए, और काफ़ी जो हॉट टॉपिक्स है अभी उसके बारे में 20-30 जो है प्रिपरेशन कर लीजिए, यानी जस्ट पढ़ते रहिए, आपको खुद वो चीज़ में आ जाएगा। तो बस टुडेज वीडियो इतना ही है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब लोग जय हिंद, गुड बाय, टेक केयर।